मशकार मध्यप्रदेश का मंच में आपका एक बार फिर सवागत है आज हम बात कर रहे हैं मध्यप्रदेश के तमाम उन नेताओं से जो मध्यप्रदेश की राजनीती में और देश की राजनीती में माइने रखते हैं मेरे साथ जुड़ गए हैं इस वक्त पूरू केंदरी मंत्रियों और कॉंग्रेस के वरिष्टम नेताओं में से एक कमलना जी कमलना जी आपका इंडिया नी उस पर बहुत-बहुत सवागत है सबसे बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- एक नई दिश्टी कौन से, एक नई नजरिये से आवशकता है कि मद्यप्रदेश के विकास का एक निया नक्षा बनाया जाए। मद्यप्रदेश के विकास की अगर बात करी जाए तो जैसा काम आपने चिनवाणा में किया है, शायद वैसा काम दशकों में मद्यप्रदेश के कुछ इलाकों में ना हुआ हो, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि सबसे पहले विकास की परिकल्पना चिनवाणा में आपने दिया, आपने शुरुआत की, उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो तीन या चार दशक हो गए हैं, जब से मुख्यमंत्री बनता है, वो जनता के आशिरवास के साथ साथ कमलनात का भरोसा भी पाता है, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि इस बार क्या मद्यप्रदेश में किसी को चेहरा देना चाहिए? देखे, इसकी आवशक्ता पड़ी तो पार्टी में इसका फैसला होगा, पर मैं तो ये मानता हूँ कि मद्ध्पदेश में कॉंग्रिस में हर चेहरे की आवशक्ता है जोतर रतित्या सिंदिया जी होएं, दिग्वीजय सिंग जी होएं, सुरेश पचौरी जी होएं सब चेहरों की आविशक्ता है और सब चेहरों को मिलकर जंता के सामने अपना अजेंडा पेश दरना होगा अपना उनकी क्या सोच है और जो भारतिय जंता पार्टी ने पिछले पांच साल में जो मद्ध्यप्धिश को अंदेरे की तरफ घसीता है आज जंता इसे समझ रही है मैं मानता हूँ कि आपके आप जिस मुद्ध्य को उठा रहे हैं उस मुद्ध्य को बड़े शशक डंग से कॉंग्रेस की दूसरे लीडर भी उठा रहे हैं लेकिन आज जब मैं मुख्यमंतरी का इंटिव्यू कर रहा था तो मैंने उनसे पूछा कि कॉंग्रेस इन तमाम वो एक ही मुद्धा उठाते हैं कॉंग्रेस का चेहरा कौन सा होगा तो मैं आगे बड़ू उससे पहले आपसी जानना चाहता हूँ कि क्या भारती जनता पार्टी का ये दाओं काम कर पाएगा बिलकुल मैं सोचता हूँ कि चेहरे की आवशक्ता अभी नहीं है और चेहरे की आवशक्ता अगर आई अगले तीन चार पांच महिनों में चेहरा जरूर कॉंग्रेस पार्टी सामने लाएगी पर इती सारी जो भारती जनता पार्टी ने पिछले पांच साल में पिछले पंद्रे साल में प्रदेश को धोका दिया है आज मद्द प्रदेश का मद्दाता निराश होने को तयार हो सकता है पर वो ठगा जाए ये बरदाशनी होने को तयार और आज मद्द प्रिदेश का मद्दाता हर वर्ग ये सोच रहा है कि वो ठगा गया है और यही मद्दान के दिन के लिए वो इंजार कर रहा है लेकिन लोग ये कहते हैं कि भारती जन्ता पार्डी का संगठन बड़ा मजबूत है उसके संगठन में बहुत शमता है माइक्रो मैनेज्मेंट बड़ा मजबूत है मेक्रो मैनेज्मेंट बड़ा मजबूत है तो जब चुनाओ लड़ा जाता है तो इन चीजों का भी महत होता है आप इतने सालों से कॉंग्रिस की राजनीती की दूरी रहें Congress की राजनीजिके केंदर में रहे हैं मैं आपसे जानना चाहूँगा इनका कितना महत होता है और जनता जो perception बनाती है उसका कितना महत होता है महत तो होता है संगठन का महत तो होता है आज हमें ground level पर Congress का संगठन है इसको सक्रिय करने की आवशक्ता है इसमें कोई शक नहीं कि हमें गाउं गाउं में संगठन की आवशकता है गाउं में कॉंग्रेस का कारे करता कॉंग्रेस की जो कारे समयती है आज बसी हुई है तो इसमें कोई शक नहीं है पर जो भारतिय जनता पार्टी का धन का जो मनी पावर है जो धन का लाब है जिस प्रक वो खर्ट करेंगे ये इसमें कॉंग्रेस पीछे रहेगी पर मैं मानता हूं कि जनता का आक्रोश इतना है कि इसका कोई असर नहीं पड़ने वारा आप मानते हैं जनता का आक्रोश कितना है क्या आप मानेंगे कि कॉंग्रेस के पास एक ऐसी पार्टी जो सवा सो साल से भारती राजनीती के भारती स्वतंत्रदा अंदोलन के केंदर में रही है उसके पास पैसों की कमी है चुनाओ लड़ने के लिए बिल्कुल हमारे पास संसाधों की कमी है और क्यूंकि हमने जेस्टिस प्रकार भारती जनता पार्टी ने एक हजार क्रोर या आट सो क्रोर रुपे का ओफिस बना लिया चार सालों में दिल्ली में ये तो सब पूरा बीडिया जानता है किस प्रकार का ओफिस बनाया है जिस प्रकार का पैसा वो हर उप चुनाम में खर्च करते हैं जिस प्रकार का पैसा इन्होंने जो हमारे राज्यो में चुनाव हुए खर्च किया यह सब बाते जंता देख रही है जंता समझ रही है आज हम मानें कि जंता नहीं समझती है बहुत बड़ी भूल होगी मद्यप्रदेश की जंता सरल सोबाब की है गरीब है बैकवर्ड है पर मूर्ख नहीं है लेकिन मैं आप से जानना कि क्या एक alternate leadership Congress पूरे देश में नेत्रत के तार पर दे पा रही है क्योंकि आप सिर्फ मध्यप्रदेश के नेता नहीं आप देश के नेता हैं मैं आप से जानना चाहूंगा कि इसको देने में आखिरकावर Congress विकपल क्यों है पिछले चार सालों में जब से नरेंद्र मोधी कि सरकार आई है तब से अभी हाल में ही राहुल गाजी जी ने अधिक्षपत का अधिक्षपत समाला है और हमने अपना चेहरा सामने किया है आज जनता ये कलाकारी की राजनीती नहीं पसंद करती ये गुम्रा की राजनी थी, ये नारों की राजनी थी ये जो इतने सारे नारे दिये, मेक इन इंडिया, स्केल इंडिया, डिजिनल इंडिया मैं तो आप से पूछता हूँ कि आपको कोई डिजिनल इंडिया वाला दिखता है स्टेंड अप इंडिया वाला दीखता है, स्केल इंडिया वाला दीखता है, अगर आपको नहीं दीखता तो क्या जंता को दीखता है, तो देश की जंता इन नारों को पहचान गई है, ये कलाकारी की राजनीती नहीं चलने वाली, ये कलाकारी की राजनीती की एक सीमा होती है आज जन्ता ने इन्हें सही तरीके से पैचान दिया है सही तरीके से पैचान दिया है लेकिन मेरा सवाल कुछ दूसरा सा कमला जी मैं रास्टी रास्टी और प्रदेश की राजनी जी दोनों के से अंदर में बोल रहा हूँ कि एक alternate कि अगर मोधी जी नहीं है या XYZ नहीं है तो इसकी जगे ABC का नेत्रत आएगा ये भरोसा क्यों नहीं स्थापित कर पा रही है जनता के अंदर कॉंग्रेस हम बिल्गुल कर पा रहे हैं हमारा चेहरा देश के सामने राउल गांधी जी है तो इसमें दो राई नहीं है तो राष्ट्री लेबल पर हमारा चेहरा राउल गांधी जी है और राउल गांधी जी पर मुझे पूरा विश्वास है कि लोग यखीन करेंगे अगर 2019 की चुनाओं के बात की जाए जो सामने है और आप खुद मद्ध्रदेश सांसद है मैं आपसे जाना चाहूंगा कि 2019 के अंदर राउल गांधी की लीडरिशिप होती है तो आपको लगता है कि छेत्री च्छत्रब जो हैं वो आपके साथ एलाइंस करेंगे बिल्कुल करेंगे बहुत अश्य चर्चा हो रही है और वो खुद क्यूंकि आज जो को इससे चर्चा कर रहा और इसका केंदिय करन होगेगा आने वाले कुछ मैनों में इसका केंदिय करन जरूर होगेगा और मुझे विश्वास है कि सब गैर NDA बाले दल मिलकर बारतिये जन्ता पार्टी का सामना करेंगे हर प्रदेश की परिस्तितिया अलग है हर प्रदेश में एक अलग रणनीती बनानी पड़ेगी ये भी हमें स्विकार करना पड़ेगा ठीक है मैंने माना हर प्रदेश में अलग रन्निती पनानी पड़ेगी लेकिन जितने बड़े प्रदेश हैं वहाँ पर तो मात्र कॉंग्रेस एक जूनियर पार्टनर की तरह हो गई है उत्तर प्रदेश के इलावा और भिहार के इलावा बड़े प्रदेश में हम कोई कम नहीं है राजिस्तान में हम कम नहीं है मारास्ट्र में हम कम नहीं है गुजरात में हम कम नहीं है अभी गुजरात का परिणाम देखिए हाँ जो मोदी जी का प्रदेश जो भारतिय जन्ता पार्टी का सबसे बड़ा गड़ माना जाता है अमेच्छा जी का प्रदेश अगर सूरत को हटा देते तो बारती जन्ता पार्टी पराजित थी लेकिन उत्तर प्रदेश में देखिए जहां 73 सीटे हैं वहां पर 73 से जादा सीटे हैं वहां पर क्या हाल है आप उत्राखण में देखिए वहां पर क्या हाल है आप बाकी जगों पर देखिए वहाँ पर क्या हाल है तो ऐसे में जो major states है आप आंधर प्रदेश में देखिए वहाँ पर क्या हाल है आप तमिल नाडू में देखिए वहाँ पर क्या हाल है सिर्फ केरल और पंजाब में आपकी सत्ता कहीं न कहीं दिख पाती है या आपकी परिस्थिती या स्थिती कहीं इस पस्त होती है लेकिन इस हिद्धिभाशी राज्यों में मद्य प्रदेश का संगठन जरजर हो चुका है क्या आप इस बात को accept नहीं करेंगे मैं नहीं accept करता हमारा संगठन सब्जग है आपने टामिल नाडू की बात करी क्या बीजेपी की एक स्थित है टामिल नाडू में बीजेपी की एक स्थित नहीं है टामिल नाडू में और हम ये कहें कि उत्तर प्रदेश में हम कमजोर हैं अभी हाल में ही 2014 में हम कमजोर थे अभी हाल में ही जो उप चुना हुए मुख्य मंत्री अधित्यानाजी की ग्रेट शेतर में जहां से वो 25 साल लगब उत्ताई सांसद रहो जीते हुए वहां क्या हुआ? आज उप मुख्य मंत्री के फूलपुर में क्या हुआ? आज जनता बोलने लग गई है जनता जो पिछले 5 साल के अपने फैसले 2014 के फैसले के बार 2-3-4 साल इंजार कर रही थी अब इंजार करने वाली नहीं है और हम ये मानें कि ये हमारा संगठन कमज़ग है मैं नहीं मानता ये बात हमें याद रखनी है कि ऐसा भी समय था जब मैं संसर में था जब भारतिय जनता पाटी की दो सेतिय थी लोग सबा के अंदर दो से आज पूर्ण बहुमत के आसपा से हो लगबग 270 के आसपा से कमलना जी इस achievement को भी आपको मानना पड़ेगा लेकिन मैं दूसरा आप से काउंटर पूछूँगा अगर मैं आपके example को आगे लूँ तो गोरकपूर के अंदर और फूलपूर के अंदर आपने दो example दिये वहाँ पर Congress के प्रत्याशी जो है उनकी अगर बात करी जाए तो शायद उनकी जमानत भी नहीं बच पाई है आपके जो विरोधी दल के लोग है या आपके जो सही होगी दल के लोग है उन्होंने दो विपक्ष की पार्टियों एक साथ एक जूट होकर चुनाव लड़ा क्यों Congress उनको एक जूटता नहीं दिखा पाई उस समय हमने हमने तेह नहीं किया था पर अब चर्चा है सबसे चल रही है मैं मानता हूँ कि उस समय हमें तेह कर लेना चाहिए था हमने तेह नहीं किया पर अब हमने तेह कर लिया है और हम सबसे कोई ना कोई प्रकार का तालमिल बनाएंगे ताकि बारतिये जनता पार्टी का जो सही चेहरा है जनता के सामने रखा जाए। नहीं मैं सोचता हूँ कि जो फैसले लेने हैं बड़ी जल्दी ही लिये जाएंगे इसमें कोई शक्त नहीं है और सब अपने काम में जुटे हैं कोई याता निकाल रहा है कोई दूसरे जिलों में दौरा कर रहा है आज हमें हमारा संगटन में को और सक्रिय करने की आबशकता ह हम सब उसमें लगे हैं कोई घोशना होए इसकी होए कोई फैसले हैं हम हम उसकी इंजार नहीं कर रहे हैं ये फैसले होते रहेंगे पर सब अपने काम में जुटे हैं आप कह रहे हैं सब अपने काम में जुटे हैं बीजेपी भी अपने काम में जुटी हुई है और वो सिर् तो एक ही बात याद दिलाती है कि दोहजार तीन तक दस साल दिडविजे की सरकार कैसे चली क्या उस बात का कोई काट आपके पास होगा उस चीज को कैसे काउंटर कर पाएंगे हम काउंटर देखिए ये आज तस्वीर तदेश की तस्वीर सब के सामने है जो मैंने शुरू में बात कही थी जब हर वर्ग परिशान है मैंने अपने राजनीतिक जीवन में ऐसी परिस्तिती नहीं देखी कि जहां हर वर्ग परिशान हुए जब किसान परिशान है नौजवान परिशान है वेपारी परिशान है महिला में परिशान है शास्किय करमचारी परिशान है ऐसी परिस्ति थी मैंने किसी अपने राज़नी की जीवन में नहीं देखी जो आज मद्यप्रदेश में उत्पन है कमला जी आखरी दो सवाल क्या कमला जी मद्य प्रदेश में पार्टी का चेरा होंगे या यह कहूं कि पार्टी क्या आपको मद्य प्रदेश में चीफ मिनिस्टर के रूप में अगर प्रोजेक्ट करती है तो आप उसके लिए तयार होंगे केंदर की राजनीती को छोड़कर जी की राजनीती बियाने में? की भूख है मुझे चिंता है मद्यप्रदेश की भविष्ट की मुझे चिंता कोई पद मुझे मिले इसकी भूख नहीं है कमला जी बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमसे बात की और एक वाकरी सार्थक बात हुई है हम लोगों के बीच में और मैं चाहता हूँ कि जिस तरह से मद्यप्रदेश में कॉंग्रेस बर चड़कर विपक्षी दल के तौर पर सत्तापक्ष का सामना कर रही है वही परिस्तिय आगे भी बने क्योंकि अगर सत्तापक्ष मजबूत है तो विपक्ष का मजबूत प्रजाय संत्र में होना बहुत जरूरी है आप हमसे जुड़े कमला जी आपने हमसे बातचीत की इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी तो यह थै कमला जी जिनसे हमने ब प्रदेश के सम्मंद में क्या फैसला लेते हैं और कितनी जल्दी फैसला लेते हैं